दोस्तो तो कुछ दिन पहले हुआ कुछ यूँ की मेरे एक विवर ने मुझे इंस्टाग्राम में मेसेच किया कि सर क्या प्यार करना गलत है? तो खेर मुझे जो उसे बताना था मैंने तो बता दिया लेकिन फिर बात बे मैंने सोचा कि सच में ये सवाल कितना जरूरी है? तो पहले बात करते हैं इस टॉपिक पर बात करना क्यों जरूरी है? तो इसका दो कारण है पहला कारण है कि मैंने बहुत सरे लोगों को खुद experience किया है जो लोग प्यार के चक्कर में अपना बहुत बड़ा केडियर खो देते हैं इसका मतलब कि वो लाइफ में कुछ बड़ा एचिफ्ट कर सकते थे लेकिन आज वो नहीं कर पा रहे और दूसरा कारण ये है कि कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो लाइफ की बागी चीजों के लिए अपने प्यार को compromise करते हैं तो यहां से मेरे दो सवाल निकल के आता है जिसको अगर हम जान जाए तो ये पूरा चीज clear हो जाएगा पहला सवाल तो मैंने अल्रेडी बता दिया कि क्या प्यार करना गलत है और दूसरा सवाल जो है कि क्या केडियर को maintain करने के साथ हम प्यार कर सकते हैं वीडियो में आगे जानेंगे दोनों सवालों के जवाब बहुत ही गहराई में लेकिन उससे पहले अगर चैनल में न्यू आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और ना पसंद आए तो बिंदाश्टिस लाइक करना लेकिन अपना वोट जरूर देना और साथी साथ मैंने अपना Instagram ID का लिंक नीचे description में दे दिया है आप मुझे वहाँ भी follow कर सकते हैं तो भाई सबसे पहले आप ये बत clear कर लो कि आज मैं मम्मी पापा और family के प्यार की बात नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मेरी नजरों में मम्मी पापा और family का जो प्यार होता है वो सबसे उपर होता है उसका कोई comparison नहीं होता मैं सीधी बात कर रहा हूँ boyfriend या girlfriend वाले प्यार की तो अब आप समझने की कोशिश करना जो मैं आगे बताने जा रहा हूँ तो क्या प्यार करना गलत बात है भाई इसका सीधा सा जवाब है प्यार करना कोई गलत बात नहीं है और ये मैं किसी प्रह्माचारी या फिर लव गुरु वाले भाहिया की बात सुनकी नहीं बता रहा हूँ ये बात पूरी fact की basis पे बता रहा हूँ कि प्यार करने में कुछ भी गलत नहीं है क्योंकि सबसे पहले ये समझो कि प्यार जो होता है इस चीज का आविसकार इंसानों ने नहीं किया तुम उपर वाला कह लो या फिर ऐसे भी कह सकते हो कि प्यार प्रकृति का देन है यानि कि प्यार एक नैचुरल फेनोमेनन है जिसमें इंसानों का कोई कंट्रोल नहीं और गलत चीजे सिर्फ इंसान बनाता है अपने लालच और फाइदे के लिए प्रकृति ने हमें इतना कुछ दिया पेड, पौधा, जील, हवा और इंसान सिर्फ अपने फाइदे के लिए गलत चीज बनाता गया प्रदूशन फैलाने वाले फैक्ट्री गाड़ी, हत्यार कहने का मतलब यही है कि प्रकृति ने या फिर उपर वाले ने अगर लड़का और लड़की बनाया है और उसे केमिकल लोशा कहलो या फिर होर्बोन्स का खेल बोल लो याने कि अगर फिलिंग्स दोनों में एक दुस्रे के लिए दिया है तो फिर वो गलत नहीं है तो इससे ये साबित होता है कि प्यार करना कोई गलत बात नहीं है लेकिन कुछ लोगों के लिए कुछ समय पर प्यार गलत चीज बन जाता है जी बिलकुल प्यार करना भी कभी-कभी गलत बन जाता है और इस चीज को समझाने के लिए मेरा दूसरा सवाल है याने की क्या केरियर बनाने के साथ साथ हम प्यार कर सकते हैं तो हाँ, अगर तुम एक छोटा सा केरियर बनाना चाहते हो, और साथी साथ अपने प्यार को भी अपने साथ रखना चाहते हो, तो तुम केरियर बनाने के साथ साथ प्यार कर सकते हो, लेकिन दोस्त, अगर तुम्हारा लाइफ में कुछ बड़ा एम है, कुछ बड़ा बनना और फिर कुछ भड़ा हासिल करना चाहते हो, तो फिर प्यार करना तुम्हारे लिए गलत हो जाएगा, क्योंकि अगर तुम अपने और उस बड़े मुकाम के बीच में अगर किसी तीसरे इंसान को लाते हो, तो वो खुद को धोखा देना हो जाएगा, इसको समझाने के लिए दो एक्जामपल लोंगा, चंद्रगुप्त मौरिया और भगत सिंका, अखंड भारत का एक लौता समराट, चंद्रगुप्त मौरिया, एक बार उसको धन्नानत की बीटी से प्यार हो जाता है, तो वो चाना के पंडित से जाके पूछते हैं, कि गुरुजी मेरा मन विचलि उसे बोलते हैं, चंदु, प्यार करना कोई गलत बात नहीं है, लेकिन प्यार करना तुम्हारे लिए गलत बात है, क्योंकि तुम एक बहुत बड़े लक्षे के पीशे काम कर रहे हो, और दूसरा एक्जामपल है भगत सिंग का, 21 साल का वो लड़का जिसकी बुलंदी को को भी नहीं बोल सकता, भगत सिंग की मा, जब भगत सिंग को बोलती है, बेटा शादी कर ले, घर में एक बहु लेया, तो एक चिट्थी घर पर छोड़के वो कानपूर भाग जाते हैं, और उस चिट्थी पर भगत सिंग लिखते हैं कि मा, मैंने अपना ये शरीर अपने दे साइफ में कोई लड़की होती, तो क्या ये थीनों इतने बड़े-बड़े काम कर पाते, क्या वो छोटा सा बच्चा चंदू, अखंड भारत का समराड बन पाता, चंद्रगुप्त मौरया बन पाता, या फिर क्या भगत सिंग अगर एक छोटे क्रामतिकारी बन भी जाते, तो क्या वो अपने देश के लिए अपनी जान देते थे 21 साल की उमर पर, और हो सकता है कि डॉक्टर एपी जब्दूल कलाम एक अच्छे खासे प्रोफेसर या फिर साइंटिस्ट बन जाते, लेकिन वो कभी मिसाइल मैन अफ दी इंडिया नहीं बन पाते, उमीद है दोस्त